नमस्कार, मैं हूं पूजा और आप देख रहे हैं Policewala News। आइए रुक करते हैं आज की खास खबरों की ओर। मिलावट से मुक्ति अभियान के तहत प्रशासन खाद्य विभाग के साथ मिलकर मिलावटखोरों पर लगातार कार्यवाही कर रहा है। गुरुवार को टीम ने महू और राऊ में भी दो फैक्ट्रियों में दबिश दी, जहां काली मिर्च को ऐसे तेल से चमकाने का काम किया जा रहा था जो खाने योग्य नहीं था। टीम ने फैक्ट्री को सील कर सैंपलों को जांच के लिए लैब में भिजवाया है। वहीं पुलिस ने दीपक पाहुजा, जो कि फैक्ट्री का संचालक था, उस पर किशनगंज थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर पश्चिम एसपी महेंद्र जैन द्वारा उस पर रासुका की कार्यवाही की गई है। टीम ने सबसे पहले महू के पास उमरिया गांव में काली मिर्ची में मिलावट की सूचना पर फैक्ट्री में दबिश दी। यहां पर काली मिर्च में पॉलिश कर मैदा मिलाकर वजन बढ़ाने का काम करते थे। इसके अलावा टीम राऊ ने बालाजी ट्रेडर्स में भी जांच के लिए पहुंची। यहां पर केमिकल से काली मिर्ची को चमकाने का काम चल रहा था। यहां पर भारी मात्रा में काली मिर्च का स्टॉक और छह ड्रम ऑयल मिला है। ऑयल जो मिला है वह खाने योग्य नहीं है। यहां से स्टार्च भी मिला है। पता चला है कि ये लोग काली मिर्च को बिना किसी लाइसेंस यहाँ पॉलिशिंग कर बेचते थे। ये खराब क्वालिटी की काली मिर्च को भी अच्छी क्वालिटी का बनाकर खपाते थे। खाद्य विभाग की भोपाल लैब से मिली जानकारी के अनुसार इस प्रकार से मिनरल ऑयल में पॉलिशिंग करना खाद्य विभाग की भोपाल लैब से मिली जानकारी के अनुसार इस प्रकार से मिनरल ऑयल में पॉलिशिंग करना प्रतिबंधित है। ये सब चीजें स्लो फूड पॉइजनिंग की कैटेगरी में आती है, जो शरीर के लिए हानिकारक है। काली मिर्च की प्रोसेसिंग भी यहाँ अवैध तरीके से की जा रही थी। किसी दूसरे लाइसेंस पर एक काली मिर्च पॉलिशिंग का काम कर रहा था। टीम ने जांच के लिए फैक्ट्री से सैंपल लिया और उसे सील कर दिया। वहीं फैक्ट्री मालिक दीपक पाहुजा पर किशनगंज थाने में मामला दर्ज कर पश्चिम एसपी ने उस पर रासुका की कार्यवाही की है। इसके पहले भी पुलिस ने चार लोगों के खिलाफ रासुका के तहत
खाद्य विभाग की टीम द्वारा दीपक पाहुजा नामक व्यक्ति जो कि काली मिर्च का व्यापार करता है और दूसरे अन्य खाद्य पदार्थों के व्यापार करता है, खाद्य विभाग की टीम द्वारा वहां पर मिलावट पकड़ी गई, जिस पर से थाना किशनगंज में अपराध कायम किया गया है। मेरे द्वारा थाना प्रभारी को निर्देशित किया गया है, जैसा कि शासन की मंशा है, जो मिलावट से मुक्ति अभियान चल रहा है, ऐसे व्यक्ति या व्यक्तियों जो मानव जीवन को संकट में डालकर खाद्य पदार्थों में मिलावट कर रहे हैं, उनके विरुद्ध अनिवार्य रूप से रासुका के तहत कार्रवाई की जा रही है। और इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए दीपक पाहुजा के विरुद्ध भी राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम के तहत प्रकरण तैयार कर भेजने हेतु थाना प्रभारी को निर्देशित किया गया है। इसके पूर्व भी चार लोगों के विरुद्ध रासुका के तहत कार्रवाई कर उनको केंद्रीय जेल इंदौर में निरुद्ध किया गया है, जो कि हींग के मिलावट के कारोबार में संलिप्त थे।
सर,
Policewala news से state bureau head Anil Bhandari की रिपोर्ट।